हेलो फ्रेंड्स, मैं नितेश कुमार आपका आपके यूट्यूब चैनल INVESTFOREVER में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। तो आज हम बात करने वाले हैं MTAR Technology से रिलेटेड। क्यों बात करने वाले हैं और क्या एग्जैक्टली करना चाहिए। देखिए, मेरे पास ये शेयर थे, ओके, और मैंने डे बिफोर यस्टरडे मीन्स यहाँ पर परसों के दिन में मैंने यहाँ पर ये शेयर बेच दिए थे, जब जब हमें एक यहाँ पर स्पाइक मिलती हुई नजर आई थी। तो उसके पीछे का रीज़न क्या था, ओके, वो मैं आपको बताऊंगा, एज वेल एज क्या हमें अब एंट्री करनी चाहिए उससे रिलेटेड मैं बातें करूंगा। तो वीडियो में आगे बढ़ेंगे और जानेंगे। तो यहाँ पर MTAR Technology यहाँ पर कल अपने रिजल्ट पेश करने वाली थी, जिसके रिजल्ट यहाँ पर आ भी गए हैं। सबसे पहले कंपनी की बात करूँ तो कंपनी काफ़ी बेहतरीन कंपनी है, डिफेंस, एरोस्पेस और अलग-अलग सेगमेंट में कंपनी काम करती हुई नजर आती है। और यहाँ पर हम बात करें कंपनी की तो कंपनी यहाँ पर स्मॉल कैप कंपनी है, और मैं हमेशा कहता हूँ पैसा जब बनेगा तो स्मॉल कैप में ही बनेगा। इसके अलावा यहाँ पर देखा जाए तो कंपनी ने रिजल्ट पेश किए और कंपनी के रिजल्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं, बैक टू बैक कंपनी बेहतरीन यहाँ पर सेल्स पेश करती हुई नजर आ रही है। और इस बार की जो सेल्स हुई है वो 126 करोड़ रुपीस की हुई है, जो कि हाईएस्ट एवर है पिछले यहाँ पर जितने भी ये क्वार्टर रहे हैं। बट और यहाँ पर खर्चा ज़्यादा होता हुआ नजर आया, मटेरियल कॉस्ट कंपनी का ज़्यादा लगता हुआ नजर आया है और एम्प्लॉय कॉस्ट यहाँ पर कम हो गई है, जिसकी वजह से हम देखें तो मार्जिन पे कंपनी के थोड़ा सा इफेक्ट पड़ता हुआ नजर आया। क्वार्टरली बेसिस पे बिल्कुल फ्लैट है, बट ईयरली बेसिस पे 32% से 28% यहाँ पर रह गए हैं। तो दिस वाज द रीजन कि मैंने यहाँ पर परसों के दिन में अपनी, जैसे ये शेयर यहाँ पर ऊपर गया था 1642 के आसपास, मैंने अपनी पोजीशन को कट कर दिया था। इसलिए कट कर दिया था कि यहाँ पर जो मार्जिन है, ओके, यहाँ पर जो मार्जिन है वो यहाँ पर इफेक्ट कर सकते हैं इस पर्टिकुलर काउंटर, काउंटर को। और अगर ये नंबर इस तरीके से ना आते, 126 करोड़ रुपीस की सेल्स ना दिखाता, 25 करोड़ रुपीस का प्रॉफिट ना दिखाता, 35 करोड़ रुपीस का यहाँ पर ऑपरेटिंग प्रॉफिट ना दिखाता, तो शायद, अ, ये शेयर यहाँ पर बहुत ज़्यादा गिरता हुआ नजर आता और यहाँ पर ये 1500 और शायद अपने, अ, जो ये सपोर्ट है उसको भी यहाँ पर तोड़ के यहाँ पर नीचे की तरफ जा सकता था। और अभी भी जा सकता है या नहीं जा सकता वो तो आज मार्केट डिसाइड कर देगी। तो यहाँ पर इस वजह से मैंने ये पोजीशन अपनी हल्की कर दी थी। क्या बेकार काउंटर है? बिल्कुल भी नहीं, काउंटर एकदम बेहतरीन है, शेयर एकदम बेहतरीन है। ओके, तो यहाँ पर इस पर्टिकुलर शेयर की तरफ नजरें बना के रखना है। क्या अभी खरीदना है? अब थोड़ी सी स्ट्रेटेजी मेरी थोड़ी सी चेंज होती हुई नजर आ रही है। ओके, मैं इसे खरीदूंगा बट अभी नहीं। यहाँ पर देखिए मार्जिन पे थोड़ा सा इफेक्ट पड़ रहा है, क्या आज मार्केट यहाँ पर लेते हुए नजर आएगा वो देखेंगे। बट दूसरा एस्पेक्ट हमें नहीं भूलना है कि दूसरा, अम, यहाँ पर एस्पेक्ट की अगर हम बात करें तो आपको यहाँ पर देखना है कि कंपनी ने 35 करोड़ रुपीस का हाईएस्ट एवर ऑपरेटिंग प्रॉफिट और 25 करोड़ रुपीस का हाईएस्ट एवर नेट प्रॉफिट यहाँ पर पेश किया है, जो कि क्वार्टरली और ईयरली दोनों बेसिस पे हाईएस्ट एवर है। और कंपनी का ईपीएस 8 के आसपास है, जो कि अच्छी बात है। ओके, तो दिस इज द रीजन कि ये पर्टिकुलर काउंटर यहाँ पर क्या दिखा रहा है, विश्वास दिला रहा है कि यहाँ पर ये शेयर आज के दिन में शायद भागता हुआ नजर आ सकता है।
ईयरली बेसिस पे परफॉर्मेंस कंपनी की काफी बेहतरीन रही है, जो कि आपके सामने है। नेट फॉर प्रॉफिट ये यहाँ पर देख सकते हैं, कंपनी का घाटे से सीधे यहाँ पर 75 करोड़ रुपीस का प्रॉफिट। अच्छे खासे कंपनी के पास रिजर्व्स है, एज वेल एज बोरोइंग की बात करें कंपनी का बोरोइंग भी है। 38 करोड़ रुपीस का वर्किंग प्रोग्रेस में पैसे लगा रखे हैं, 57 इन्वेस्टमेंट और कैश की बात करें तो 40 करोड़ रुपए इसके आसपास कंपनी के पास कैश भी पड़ा हुआ है। प्रमोटर्स के पास हिस्सेदारी यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लगातार प्रमोटर्स ने हिस्सेदारी थोड़ी सी कम करी है, 50 से 47, 47 से 47.18। एफ I S की बात करें, एफ I S ने वो हिस्सेदारी स्टार्टिंग में कम करी थी, अब दोबारा बढ़ानी शुरू कर दी है। डी I S की बात करें, डी I S की हिस्सेदारी यहाँ पर क्या बढ़ती हुई नजर आ रही है, जो कि एक अच्छी बात है। और पब्लिक की हिस्सेदारी यहाँ पर कम होती हुई नजर आ रही है। पब्लिक की हिस्सेदारी कम होने का मतलब है कहीं ना कहीं पॉजिटिव फिगर। और एक रीजन ये भी है कि I F L securities ने यहाँ पर अपनी 2.28% की होल्डिंग सारी की सारी यहाँ पर क्या कर दी है, बेचते हुए वो यहाँ पर नजर आए हैं। और मुकुल महावीर अग्रवाल सर अभी भी बने हुए 1.14% की होल्डिंग के साथ। तो क्या काउंटर बेकार है? बिल्कुल भी नहीं, काउंटर अच्छा है। ओके, हम इस पर्टिकुलर शेयर की तरफ नजरें बना के रखेंगे। थोड़ा सा यहाँ पर प्राइस एक्शन या फिर वॉल्यूम का एक्शन यहाँ पर कुछ होने दीजिए और यहाँ पर आरएसआई वगैरह थोड़ी सी ऊपर आने दीजिए। ओके, अभी 51 के आसपास है, तो उस बेसिस पे हम यहाँ पर एंट्री करेंगे। बट अभी शेयर क्या बेकार है? बिल्कुल भी नहीं, अच्छा चल रहा है। 20 और, अ, 200 डीएमए के ऊपर चल रहा है, जो कि एक पॉजिटिव यहाँ पर इंडिकेशन देता है कि शेयर यहाँ पर अभी तक पॉजिटिव है। तो यहाँ पर बात करें, मेन यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है ब्रेकआउट, तो ये ब्रेकआउट जैसे ही होगा, ओके, उस टाइम हम यहाँ पर, अ, एंट्री लेंगे। और मैं इसके थोड़े से आपको, अ, रेजिस्टेंस एंड सपोर्ट बता देता हूँ, बट उससे पहले रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को SUBSCRIBE, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा, अ, क्योंकि बहुत सारे लोग वीडियोस देखते हैं बट SUBSCRIBE करके नहीं जाते, एज वेल एज यहाँ पर, अ, SUBSCRIBE करते तो बेल आइकन को हिट नहीं करते, तो कर दीजिए ताकि हमारा मोटिवेशन बढ़े, ताकि इस तरीके की वीडियो आपके पास मिलती रहे। बाकी टेक्निकल एनालिसिस, रिसर्च और फंडामेंटल किस तरीके से हम करते हैं और हमारे हर एक शेयर यहाँ पर भागते हुए नजर आते हैं, उसको जानने के लिए क्लासेस आपके लिए लॉन्च कर दी है, ताकि आपको मार्केट में महंगा आप कोर्स ज्वाइन ना करें। यहाँ पर double eight six zero five four zero five zero one eight one six nine two six one zero three seven contact करें और यहाँ पर डिटेल्स ले लीजिए। काफी बेहतरीन चीजें, जब तक आप सेटिस्फाई नहीं हो जाएंगे तब तक आपको यहाँ पर, अ, इस पर्टिकुलर, अ, आपको छोड़ा नहीं जाएगा, don't worry. और यहाँ पर अगर बात की जाए, काफी अच्छी यहाँ पर क्लासेस यहाँ पर होने वाली है। तो MTAR की बात करें तो MTAR आपके सामने है, ब्रेकआउट आपके आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर अगर जब ये पर्टिकुलर काउंटर 1730 के ऊपर निकलेगा, ओके, अब मेरी रणनीति ये है इसकी 1730 के जब ऊपर निकलेगा उस टाइम मैं यहाँ पर एंट्री करूंगा। अदरवाइज अभी मैं इस पर्टिकुलर काउंटर से थोड़ा सा यहाँ पर दूरी बना के रखूंगा, क्योंकि अब ब्रेकआउट पे खेलेंगे, ब्रेकआउट पे खेलेंगे तो अच्छा खासा पैसा कुछ टाइम में बनेगा। अदरवाइज यहाँ पर क्या है, ये कंसोलिडेशन में चल रहा है, अगस्त से लेके नवंबर हो चुका है, ओके, और लगभग तीन महीने तीन महीने हो चुके हैं और ये केवल यहाँ पर कंसोलिडेट कर रहा है। ये एक पर्टिकुलर बॉक्स के अंदर घूमता हुआ नजर आ रहा है। बॉक्स थ्योरी आपने सुनी है डार्बस की, जब यहाँ पर ये पर्टिकुलर काउंटर को ये यहाँ पर क्रॉस करेगा उसके बाद शेयर में मजा आएगा और ये राउंडिंग बॉटम बनाते हुए नजर आएगा। सो वीडियो अच्छी लगी लाइक कमेंट शेयर करिएगा। Thank you so much, God bless.